गुड मोरिंग बच्चो गुड मोरिंग, सव 혼गराम ये थर बेटा 13 महिने का फिस बाकी है कल ले के आना ही ता सर कालिया या सर 13 5 महिने का फिस बाकी है याद है कहाँ याद होगा याद तो स्रीप मोबाइल का रिचार्ज कर रहता है बस ओर टाइम से होना चाहिए बाकी फीस का तो क्या देते रहेंगे कल तू भी लेके आना अगर आगे पढ़ाई करनी होगी फेकर लेके आऊंगा सर और बेटा पीके तू कब देगा सर क्या फीस और क्या चार महीने का फीस बाकी है अगर आगे पढ़ाई करनी होगी न तो कल फीस लेके आना अरे सर कर दिये सस्ते मास्टर वाली बात अरे सर आग चार महीने की छोड़िए पिछले एक साल और आगे चार साल का फीस अल्रेडी जमा है अरे जा बात कर रहा है कहा है देखूं तो अबे बुरवाक इसमें तो एक महीने का भी फीस जमानाई है हाँ क्या बात कर रहा है अरे सर मेरे मुबाल में पूरा रिकोर्ड आ पेमेंड का यह लो देखो हैं सच में ला दिखा ए पूजा सर को मुबाल देखिया क्या हट क्या हुआ भे ला रुक तुझे तो मैं बाद में देखूंगा ला राओ सर ला दे देखता हूँ कहा जमा है ए लो सर देख लो अबे क्या हुआ सर जमा है ना अबे नहीं क्या हाँ हाँ जमा है अरे इसका क्या करूँ अबे सुवर कहीगा तु कलास में मुबाल लेके आता है चलिया बैट अब छुट्टी ओने एक बादी मुबाल तुझे मिलेगा अरे याज चल्दी डिलीट कर दूँ अरे सर इधर देखो कोई फाइदा नहीं ये डिलीट करके ये वाला रिकोर्ड मेरे दूसरे भी मुबाल में है लाओ इधर दो पड़ा आए डिलीट करने वाले अब अब सुवर कहीं का रुख तुझे अभी देखता हूँ सौगराम चली दरा चल जरा बोड पे पच्पन लिख तो त्या मत पान जया पच्पन नहीं बे पच्पन लिख 50 और पांच अर तैसे लिखते हैं पच्पन लो अब अब सुवर कहीं का इतने से पढ़ाई कर रहा है अभी तुझे पच्पल लिखने ने याता चल बोड पे पांच लिख यह थर लिखा अब उसके साइड में और एक पांच लिख यार यह वाला पांथ कहां बनाऊं क्या हुआ सोच क्या रहा है अब यह लिखना अरे थर मैं यह थोत रहा हूँ यह दूथरा वारा पांच का उन्ता थाइड लिखूं क्या अब यह तेरी तो चल बैढ़ना लाट कहीं का चल का लिया तू खड़ा हो चल बता मानले अगर अचानक तेरे सामने भगवान आ जाए तो तू क्या करेगा सर मैं पहले यह कंफरम करूंगा कि भगवान हमारे पास आए हैं या हम उनके पास गए हैं अब नालाइक तू मुझे भी कंफ्यूज कर दिया चल दूसरा बता अरे क्या बात सर आज हमसे कुछ नहीं पूछ रहे हैं हफा हमसे हो गए हैं का पूछूंगा रूख चल का लिया बता वो कौन सी रात है जिसमें आस्मान गिरने का खतरा नहीं होता है सर मुझे लगता है सनिवार की रात वो कैसे सर वो इस लिए क्योंकि उस रात जादे तर्टांगें ऊपर रहती है ओ चाच्छा क्या तेरी तो बैंड ना लाइक नहीं आज तुससे ऐसा परसन पूछ लेता हूं ना बता ही नहीं पाएगा उसके बाद धुलाई करूंगा तेरा रूख बेटा तु आज मुझे ये बताएगा कि जानवर कैसे बोलते हैं अरे सर ये बहुत आसान परसन है यू जवाद दूंग यू आ तो ठीक है चल बता डोक कै कैसे बोलता है और कट अरे क्या करूं यह तो सब बता दे रहा है से कठिन पूछता हूं और बता लान कैसे बोलता है अरे चल लाश्ट बता बेबी कैसे बोलते हैं और तेरी तो फिर उतर के असली इलता पर